इस पूरे सिस्टम को मैं अभी आपको सिंपल बहुत सरल करके आपको दिखाऊंगी जो जिससे आपको समझने में बहुत ही सुविदा होगी तो ये पहली तस्वीर जो दिख रही है ये जब पहला स्टेप होता है टीशू कल्चर के लैब में जो टीशू कल्चर के लैब में छोटे जो CPRI या किसी दूसरे रिसर्च इंस्टिजूट से लाया गया स्टीशू कल्चर मिटीरियल को लिया जाता है फिर उस उन छोटे पौधों को चार बाग में काटे जाते हैं और उनको ऐसे मीडिया में रखा जाता है करीब करीब दो वीक इसको मीडिया में ग्रो करने के लिए छोडा जाता है और फिर दो तीन वीक के बाद ये लास्ट पिक्चर जो है जो बोटल में दिख रही है ये कुछ इस तरह से दिखेगी और ये बिल्कुल तयार है फिल्ड में ले जाके इनके एपिकल रूटेट काटिंग बनाने के लिए तो टीशू कल्चर के बाद इनको हम पॉली हाउस में एपिकल रूटेद काटिंग बनाने के लिए ले जाते हैं ये पहला फोटो हमारा खुट का सिप का इंटरनेशनल पोटेटो सेंटर का बैंगलोर में हमारा पॉली हाउस है फेसिलिटी जहां हम एपिकल रुटेट काटिंग करते हैं उसका है तो यह एक पॉली हाउस है जिसमें हम A.R.C. काटिंग बनाते हैं और पॉली हाउस के अंदर इस तरीके का बेट बनाया जाता जिए है चीडा के ऊपर जहां हम वह जो इस तो मठीरेल रहा है और टू से लोच़ हिवा जिनको लाआ जाता है और दूसरे पोटोग्राफ में जो आपके बड़ टिख रहे हैं उस वैसे बनाने के बाद उस में इसको लगाया जाता है निकाल के बोटल से तो यह जो चोथी पिक्चर है उसमें ये बोटल से निकाला हुआ चोटा सा तू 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 त्री विक्स ओल टीशू कल्चर का मटीरियल है जो आया हुआ है और फिर उनको इस तरीके से उसमें लगाया जाता है जो लास्ट प्रिक्चर में दिख रहा है तो इसके बाद ये जब सारे अगर मेरे पास टीशू कल्चर के जितने मिटीरियल है तो मैंने अगर डेड में लगा दिये तो ये कुछ इस तरह से दिखेंगे जो पहला फोटो अभी आपको दिख रहा है इसको उसके बाद हार्डन होने के लिए उसको स्टेबिलाइज होने के लिए कुछ दिन छोड़ देना पड़ेगा करीब-करीब 14-17 दिन मान लिजे दो हफता दो हफता तक उनको छोड़ देना पड़ता है दो हफते बाद ये बिलकुल तयार हो जाते है जिसको हम बोलते एपिकलूट कटिंग वो जो टिशू कशए होचर टीसी प्लांट है उससे इनका फार्स-बैच मादर प्लांट बनते है और इनसे हम कटिंग ले सकते डो हफते बाद ये कुछ इस तरीके से विखेंगे और इनका हम कटिंग लेंगे यह लिया हुआ कटिंग को बेड में हम इस तरीके से तीसरे फोटो में दिख रहा है इस तरीके से हम इनको लगाएंगे तो लगाने के बाद जब यह स्टेबल होके ग्रो होगी तो यह चौती पिक्चर जैसी कुछ दिखेगी तो यह सारा प्रोसीजर है दो-दो हफते के इनको कातने लायक वो हो जाएंगे ऐसे इसके बाद इनके हम जो हमने लगाए उनके जो फर्स बैच ऑफ मदर प्लांस से इनके हम कटिंग लेंगे जैसे यह हमारे जो साथी है पॉली हाउस में वो लेर है आपको फोटोग्राफ में दिख रहा है तो यह जब कटिंग करने के छोटें से शार्प किसी ओजार से तो यह कुछ कटिंग जो उनके हाथ में है ऐसे बिकता है उनके ऊपड़ी हिस्सा कटा जाता है कटने के बाद जो कटेवे पोधे है कुछ इस तरह के दिखते है कि उनके ऊपर से कटिंग लिया जाता है जो तीसरी पोडो है और favor हम अगर ये करने के बाद जब एक first mother plant का जो हमारा first batch था उनको उनके जो ये cutting है बरतन में ये जो ले लिए उनको हम अभी लगाएंगे एक करेंगे उसके बाद उसमें लगाएंगे यह चोटे से कटिंग्स जब लगाने ऐसे दूसरा पिक्चर आपको दिख रहा है कि हम उसको भरते जाएंगे भरते जाने के बाद जब यह कूरा भर जाएगा एक ट्रे तो तीन दिन बाद यह कुछ इस तरही के से दिखेगा वह तो वहां पर हार्डन होने लगेगा, जो तीसरा फोटोग्राफ है, तो उसके बाद, अगर दस दिन बाद, इस ये तीन दिन के फोटो जो ट्रे है, उससे अगर मैं वो जो बद है, जो एक पौधा जो इसमें लगा हुआ है, दस दिन बाद मैं अगर निकालू उस ट्रे से, त और वो एक हेल्दी प्लान जैसा दिखता है, उसको हमको और ग्रो होने देना है, और कुछ पंदरा दिन बाद ये और ग्रो होगा, उसका हाइट बढ़ जाएगी, और ये वहती हेल्दी रूट्स बने वे एक कंप्लीट पौधा जैसा लगेगा, पंदरा दिन बाद ये कु तो 20 दिन तक करिब हमें वेट करना है, ये कटिंग, इस कटिंग को ले जाके हम लो कॉस्ट नेट हाउस में भी बीच उत्पादन के लिए लगा सकते हैं, या इस कटिंग को ओपन फील में भी लगाया जा सकता है, हम आगगे आपको फोटोग्राफ दिखाएंगे, तो 20 दि के लिए यूज करने के लिए, ये बिल्कुल तयार है, तो इसको हम ट्रेस से निकालेंगे, दूसरे फोटो में आप देख रहें, और इसको आराम से कार्टन में ऐसे पैक किया जा सकता है, कार्टन में थोड़ा मिट्टी डालके उसके उपर सारे पौदे आराम से रखे जा ये किसान भाई के फील में ट्रांसफर किया जा सकता है, सस्ते में आलू बीज अच्छे क्वालिटी के उत्पादन करने के लिए, तो ये जो हमारे साथी है बेंगलोर में, ये एक कार्टन पैक करके ले जा रहे है, आपको दिख रहा है, और ये कुछ इस तरीके से उसको ल होते हैं, ये काटिंग जो बना है, इससे नेक्स स्टेज में बिल्कुल हाई क्वालिटी आलू के सीट्यूबर बनेंगे, जो ओपन फील में, लांस पिक्चर में आपको दिख रहा है, ओपन फील में लग रहा है, जो लो क्वालिटी सस्ते में, नेट हाउस के अंदर भी ब अगर मैं इसको सामराइज करूँ, तो ये कुछ इस तरीके से दिखेंगे, कि ये राइठ है साइब में जो ये डायग्राम है, इसमें मैं आपको एक सामरी देना चाहती हूँ, कि पहला है CPRI शिमला या कोई दूसर रिसर्च इंसिट्यूट से, डिजीज फ्री, मतलब कोई जिसमें कोई बीमारी ना हो, मादर कल्चर लाना, और इसको टीशू कल्चर लैब में इसका मल्टिप्लिकेशन करना, उसका छोटे टीशू कल्चर टीशी प्लांस बनाना, जो कि हम पॉली हाउस में ले जा सके, एक कल्चर को चार भाग में काटके, कड़िग हम तीन महीने पांच साइकल यूज कर सकते हैं, और उससे जो टीशू कल्चर माटीरियल बनता है, वो हम स्क्रीन हाउस, मतलब जो पॉली हाउस आपको मैंने फोटोग्राफ में दिखाया, पॉली हाउस में ले जाते है, पॉली हाउस में उनको पहले जमीन पे लगाया जाता है, हार्डि करीब दो हफ्थे का गैप चाहिए, मतलब 14-17 दिन का गैप पीरियद चाहिए, वो ग्रो होने के लिए, हर 14-17 दिन के बाद वो मादर प्लान से एक नया कटिंग निकाला जा सकता है, तो ये प्रोसेस, अगर हम लोग मान लीजिए, हमको ऑक्टोबर में बीज उत्पादन के लिए कटिंग चाहिए, तो हमें ये प्रोसेस जून में शुरू करना पड़ेगा, ताकि इसका एक अच्छा क्वांटीटी मिल सके, फील्ड में ले जाने के लिए, तो ये एक सीजन के उपर डिपेंड होता है, कितने कटिंग चाहिए, और सीजन कितने दूरी में है, उसके बाद वो कटिंग जो आपने अभी देखे, सारे फोटोग्राफ के माध्यम से, वो जो फील्ड में, फार्मर्स फील्ड में, ओपन फील्ड में अगर हम ले जाते हैं, या नेट हाउस के अंदर भी लगाते है, और अगर मान ले जेए कि मैंने कोई 90 देस का वराइटी लगा है कि हम ये बोलेंगे कि इसको एक और साइकल उनको सीड माल्टिप्लिकेशन करना होता है, तो फीर और एक तीन महिला एक और सीजन, एंडेन ये बिल्कुल आलू के बीज, जो आराम से अगर हर्याना में ज़रुद है कि हर्याना का बीज प्रड़क्शन हर्याना में ही हो सक करता है, बिल्कुल सधे में और से बीज बिल्कुल सनते में में और से अगरुत है, लेकार पतही?!?! फिर हमको वेट करना है यह दो हटा एक तो पहला वाला पौधा को भी एक डूसरा उसके ओग्रोव होने के लिए दौ अग्रों और नया पोदे को भी हार्डेन होके कातने के लिए रेडी होने के लिए दो हफता चाहिए होता है 14 से 17 दिन करें तो जब ये फर्स्ट वीक पहले दो हफते में एक से दो मिले तीसरे वीक में सेकेंड कटिंग जब हम लेंगे तो हमको दूसरे से भी एक और मिलेगा और पहले से भी एक और मिलेगा तो उस हिसाब से अगर हम गिंतिक करेंगे छे सफते सफता में से 6 वीक में हमें एक प्लांट से करीब-करीब आठ प्लांट मिल जाएगा ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, से साथ आठ, ये पहला भाग में जो काला लाइन है ये पहला दो टू विक्स, फिर जो लाल लाइन है ये दूसरा टू विक्स और उसके लास्ट तीस, जो नेक्स लाइन है इसमें आपको आठ गिनेंगे तो आठ पोदे दिखेंगे, वैसे जैसे जैसे दो-दो विक जाएगी, ये बढ़ते जाएगी, बिल्कुल डबल होती जाएगी, तो एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोला, सोला से थर्टीटू, ये इस साब से बढ़ते जाएगी, तो ये है उसका बेसिक थियोडी, और आपको आमने प्रैक्टिक फोटोग्रैप्स भी दिखाए, ये तो अगर इसको सरल भाब में बिल्कुल अगर हम दिखाएगे, तो ये जो एपिकल रूटे काटिंग पद्धती है, ये तीन जगह में मिलके ये बनती है, एक तो टिशू कल्चर माल्टिप्लिकेशन, टिशू कल्चर में आपको कोटे आलू के ट्यूबर्स आपको मिल जाएंगे, बहुत ही अच्छे क्वालिटी के, अब ये तीनों व्यवसाइट के हिसाब से अगर एक व्यवसाइट के हिसाब से देखा जाए, तो ये तीनों अलग तरिके का व्यवसाइट तीन अलग लोग भी कर सकते हैं, और एक जन इसका कॉस्ट कैसा बने गूरी तो जो टिशू कल्चर से जो हम अगर फार्मर लेवल पे, किसान के लेवल पे, अगर कोई नर्ण सडी में इसको करना चाहे, जो पॉली हाउस, मैं टिशू कल्चर का बाट नहीं बोल रही हूँ, मैं मान के चल रही हूँ कि यहाँ पे हमारा पीटीसी है, तो पीटीसी से हमें कुछ टिशू कल्चर मटीरियल मिल सकती है, और ये कोई दूसरा, अगर किसी के पास वैसा टिशू कल्चर फेसिलिटी है, तो वो भी आसानी से उसको टिशू कल्चर फेसिलिटी में टिशू कल्चर के प्लांस लगा सकते हैं, पोधे जो तो आपको दस वीक में उसको करीब करीब 10 लाग आपको कटिंग मिल जाएंगे अब जिसके पास मान लेते पॉली हाउस नहीं है और बिल्कुल नहीं तरिके से ये बिजनेस करना चाहते तो एक पॉली हाउस 500 स्क्वेर मिटर का एक पॉली हाउस लगाने का कुछ 10 लाग का खर ये दर दर दस साल ये पर लिंव खरी रहेगी वैसे कि वैसे टो मैं उसका एक लाग पर एक साल का ब्रेक अप करने एक साल का एक लाग लगा रहू है तो एक लाग पॉली हाउस का अगर खर्चा भी में ले लू पहले से है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है तो भी तो दस हजार पॉदो का तीस हजार लग गया और सारा जो जैसे कि आपका 10,000 कॉटिंग बनते 10 लाक बन जाएंगे एक दस वीक में तो यह बहुत उसका कॉस्ट कम हो जाता है सारा लेबर कॉयर फीड ट्रे त्रे जैसे जैसे कॉटिटी बढ़ता है उसका 50 पैसे का एक कटिंग का आपका कॉस्ट पैस लगा दूँ तो यह तो चे लाक तीस हजार बनता है और अगर एक रुपे में भी हम दस लाक कटिंग बेचते हैं फॉर ट्यूबर बनाने के लिए बीज बनाने के लिए तो भी आपको प्रॉफिट टीन लाक सेविंटी ठाउजन रहे एक दस लाक एक रुपया लगाएंगे पैसे भी दस लाक मिलेंगे उसके अब पात यह है कि अगर वहीं हम कॉम्पेर करें कि हम मिनी ट्यूबर खरीटे हैं इसके जगह अगर हम मिनी ट्यूबर खरीटे हैं सीट प्रडक्शन के लिए तो वह मैक्स नीमीमां पांच रुपय का तो पढ़ेगा आपको एक ट्यूब उस हिसाब से यह बहुत ही सस्ता पढ़ता है और इसका प्रॉफीट भी काफी अच्छा है फार्मर को यह मानलेते हैं मैं पीछले साइड को फ्रेश जाति हूँ अब मेरे पास है मैंने शुरू किया दस हजार टीशु कल्चर प्लांटे चोटे-चोटे टीशु कल्चर के क nodig से मेरे पास दस लाग है दस लाग को मैने बैच है अलग-अलग लोगों तो मैं एक फार्मर हूँ, मैंने खरीदा मेरा पैस एक एकर का जमीन है, एक एकर में मुझे ऐसे छोते काटिंग चालीस हजार चाहिए होगा, तो एक एकर में चालीस हजार काटिंग लगते हैं प्रॉपर स्केसिंग के साथ, वो अगर मेरे पास है तो ये चालिस हजार कटिंग चार लाग सी ट्यूबर प्रोडूस करें था एवरेज में मानके चल रही हूँ कि एक कटिंग आपको दस ट्यूबर डेंगे लेकिन आपको राइट हैं साइड में जो फोटो दिख रहा है यह उगांडा में एक दूसरे देश में हमारा ही स्टाफ ने य और हमें खुद हमारे खुद इंडिया के हमारे हमने जो किया है उसमें हमको असाम के मोरिगाओं में हमने लगाया थे वहां पर हमको मैक्सिमम 29 एक कटिंग से हमको 29 ट्यूबर तक मिला है सो लेकिन मैं बहुत ही कॉंजर्वेटिव हो के 10 ट्यूबर मानके चल रही हूँ तो यह चार लख लग जाएगा 10 एकर में लगेगा तो इस 10 एकर से हमको मिलेगा करीब 80 टन असी टन सेकेंड जेनरेशन गुट क्वालिटी बीच हमें मिल जाएगा तो यह जो इसमें मैं मानके चल रही हूँ कि आर्ट एवरेज आर्ट्यूबर मानके चल रही हूँ फिर भी 80 टन मिलेगा लेकिन यह तो बहुत ही एक मानना है यह बढ़ने का इसमें बहुत स्कोप है हमको हर जगा से एक्जामपन मिली है कि करीब 12-13 से ज्यादा ही रहती है बहुत जगा इसके एक कटिंग कटी उबर तो यह 80 टन हमारे सेकेंड जेनरेशन सीड रेडी है और यह बहु सकते हैं 80 टन हम 20 रुपे हम मान के चल रहें कि 20 रुपे में भी केजी हम बेचते हैं तो हमको बहुत ही ज़्यादा मुनाफ़ा होगा यह फोटो है जो अभी डॉक्तर मोहनती जिनोंने पहले इंटरनेशनल पोटेटो सेंटर के जो डिरीजिनल डायरेक्ट है उनका हाथ है वो पकड़े हुए है यह पोधा जो पहला फोटो है और इसी पोधे से हमको सबसे ज़्यादा ट्विंटी नाइन ट्यूबर्स मिले है जो साइड वाला फोटो है आप देख एक ही कटिंग से एक ही बार में हमको कडिब यह आप हमने लगाया है गिनके 29 एक दो तीन चार पा जो जो फोटोग्राफ में गरीन कुछ आलू देख रहे है वो किस कारण से ही प्रीयाद है फिर आप ते आप क्वेश्टेन पर आ जाए वो क्यों क्यों आ हमारा एक दूसरा पौधा लास्ट लास्ट स्लाइड है यह दूसरा पौधे का भी आप देख सकते हैं जो मैंने मैंने बहुत ही टिकनोलोजी है आप लोग